हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है switch statement. The switch statement is another conditional structure. Switch statement भी बेसिकली आपके पास एक कंडीशनल स्ट्रक्चर है। जिस तरह इससे पहले हमने इफ़, इफ़ एल्स या नेस्टेड इफ़ पढ़ा, उसी तरह से switch statement भी एक कंडीशनल स्ट्रक्चर है हमारे पास। It is a good alternative of nested if else. ये बेसिकली नेस्टेड इफ एल्स की जगह पर इस्तेमाल हो सकता है, यानी कि जहाँ पर आपने नेस्टेड इफ एल्स को यूज़ करना है, आप उसकी जगह पर स्विच का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अगर हम इसके फ्लो चार्ट की बात करें तो ये भी इफ़ एल्स इफ़ की तरह का इसका फ्लो चार्ट है, जिसमें आपके पास मल्टीपल कंडीशंस हैं और हर कंडीशन के रेलेवेंट आपके पास ब्लॉक है। कि लेट्स सपोज आपके पास कंडीशन वन है, अगर ये ट्रू है तो आप ब्लॉक वन को एग्जीक्यूट कर देंगे। अगर ये ट्रू नहीं होती, यानी कि फॉल्स होती है, तो आप कंडीशन टू को चेक करेंगे। अगर कंडीशन टू आपकी ट्रू हो जाती है तो आप ब्लॉक टू को एग्जीक्यूट कर देंगे। अगर ये भी फॉल्स होती है तो आप नेक्स्ट पे चले जाएंगे और इस तरह आप तमाम की तमाम कंडीशंस को चेक करते जाएंगे, यहाँ तक कि आपके पास ये लास्ट कंडीशन आ जाएगी। अगर ये लास्ट कंडीशन आपकी ट्रू हो जाती है तो आप इसके रेलेवेंट ब्लॉक को एग्जीक्यूट कर देंगे, और अगर ये भी ट्रू नहीं होती तो फिर आप एंड पे ये वाला जो ब्लॉक है इसको एग्जीक्यूट कर देंगे और फिर आपका जो प्रोग्राम है वो एग्जिट हो जाएगा। ये सेम वही फ्लो चार्ट है जो आपका इफ एल्स इफ के अंदर था। It can be used easily when there are many choices available and only one should be executed. यानी कि ये स्ट्रक्चर हम वहाँ पर इस्तेमाल करते हैं जहाँ पर आपके पास बहुत सारी चॉइसेस हों, उन चॉइसेस में से किसी एक को आपने चूज़ करना हो। Nested if becomes very difficult in such situation. जब भी आपके पास ऐसी सिचुएशन आती है तो नेस्टेड इफ़ को इम्प्लीमेंट करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो हम अपनी इम्प्लीमेंटेशन को आसान बनाने के लिए switch statement का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट इसके सिंटैक्स के बारे में बात कर लेते हैं कि प्रोग्राम के अंदर आप इसको किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले आप लिखते हैं स्विच कीवर्ड और आगे आप ब्रैकेट्स के अंदर लिखते हैं एक्सप्रेशन, जिस एक्सप्रेशन के ऊपर आपने इस स्विच को अप्लाई करना होता है। फिर आपके पास केस आ जाता है। केस बेसिकली रिप्रेजेंट करता है कंडीशन को। इफ एल्स के अंदर हम उसे कंडीशन कहते थे, यहाँ पर हम उसे केस के नाम से रिप्रेजेंट करते हैं। और आगे कांस्टेंट वन का मतलब है कि वो वैल्यू जिसके साथ आप ना इस केस को मैच करना चाहते हैं। आगे Example देखेंगे तो आपको मज़ीद क्लियर हो जाएगा। अब इसके बाद आप लिखते हैं वो स्टेटमेंट्स, जो स्टेटमेंट्स आपने एग्जीक्यूट करनी होती हैं, और एंड पे आप लिख देते हैं ब्रेक। यानी कि अगर आपका भी ये केस मैच होता है तो आप इन स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करने के बाद आपका प्रोग्राम ब्रेक हो जाएगा, यानी कि आपका जो स्विच है वो यहाँ पर एंड हो जाएगा।
लेकिन अगर ये केस मैच नहीं होता तो फिर आप अपने सेकंड केस के पर चले जाते हैं, केस कांस्टेंट ट्रू, ये दूसरी कंडीशन आपकी यहाँ पर आती है। अगर ये ट्रू होती है तो आप इसके रेलेवेंट स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करते हैं और फिर ब्रेक कर जाते हैं। इस तरह से जितनी भी आपकी कंडीशंस होंगी आप उतने यहाँ पर केसेस ऐड करेंगे। लेट्स सपोज आपके पास टेन कंडीशंस हैं तो मैं यहाँ से one two three up to ten cases यहाँ पर ऐड कर दूंगा और उसकी भी स्टेटमेंट्स और फिर ब्रेक ऐड कर दूंगा। तो जितनी भी आपके पास कंडीशंस होती हैं उतने आप यहाँ पर केसेस ऐड करते जाते हैं। अब ये केसेस तब एग्जीक्यूट होते हैं जब इनके केस आपकी कंडीशन के साथ मैच हो जाए। लेकिन अगर आपकी इनमें से कोई भी केस मैच ना हो, जिस तरह हमने ये फाइल्स के अंदर देखा था कि आप एल्स वाले पोर्शन को एग्जीक्यूट करते हैं, यहाँ पर बेसिकली आप ये डिफ़ॉल्ट वाला पोर्शन एग्जीक्यूट करते हैं। लाइक अगर आपका केस वन भी मैच नहीं हुआ, केस टू भी मैच नहीं हुआ और केस टेन भी मैच नहीं हुआ, कोई भी केस मैच नहीं हुआ, तो फिर आप ये डिफ़ॉल्ट वाली जो स्टेटमेंट्स हैं इनको आप एग्जीक्यूट कर देते हैं। तो चलें एक प्रोग्राम की मदद से इसकी वर्किंग को समझते हैं कि स्विच को आप प्रोग्राम के अंदर किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। प्रोग्राम की स्टेटमेंट है write a program that inputs number of week day and display the name of the day. कि आपने यूज़र से वीक का नंबर लेना है और फिर उस नंबर के हिसाब से आपने उसका नेम डिस्प्ले कर देना है। यानी कि आपके पास आपको पता है कि वीक डे कौन से हैं, मंडे, ट्यूसडे, वेनसडे, इस तरह ये डेज हैं और हर डे का कोई ना कोई नंबर होता है। यानी मंडे अगर आप कहते हैं ये डे वन है, ट्यूसडे डे टू है, तो यूज़र ये नंबर एंटर करेगा। जो भी नंबर एंटर करे यूज़र, उसके रेलेवेंट जो डे नेम है वो हमने स्क्रीन पे शो करना है। ये हम प्रोग्राम लिखने जा रहे हैं। अब यहाँ पर आपके पास मल्टीपल कंडीशंस हैं, तो जब मल्टीपल कंडीशंस हो तो आप इफ एल्स इफ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप यहाँ पर स्विच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। ये बेसिकली इसका प्रोग्राम होगा, इस प्रोग्राम को समझते हैं। सबसे पहले आप देखें इंटीजर एन, हमने एक वेरिएबल ले लिया है एन, जिसके अंदर आप वो नंबर स्टोर करवाएंगे जो यूज़र से हम ले रहे हैं। आगे वो सी आउट में बता रहा है enter number of a week day, कि नंबर एंटर करो वीक के किसी डे का। अब यूज़र लेट्स सपोज एंटर करता है सेवन, तो ये सेवन आपकी इस एन वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएगा। अब आगे हमने switch statement लगानी है, तो किस पे लगानी है, हमने इस एन वेरिएबल के ऊपर लगानी है। तो मैंने लिख दिया स्विच एन, कि इस एन के ऊपर स्विच लगा दो और यहाँ से स्विच की बॉडी स्टार्ट हो जाएगी। अब सबसे पहला केस लिख रहा है केस वन, कि अगर यूज़र वन एंटर करता है तो उसे क्या डिस्प्ले कर दो, सी आउट कर दो मंडे। हमें पता है कि डे वन कौन सा है, मंडे है। यहाँ पर वही है कि अगर यूज़र वन एंटर करता है यहाँ पर N is equal to seven की जगह वन होता तो यहाँ पर केस मैच हो जाता और आपको स्क्रीन के ऊपर शो हो जाता मंडे। लेकिन केस वन मैच नहीं होगा। जब मैच नहीं होगा तो हम केस टू पे चले जाएंगे।
इसको चेक करेंगे क्या ये टू मैच होता है, ये टू भी मैच नहीं हो रहा, ये टू है, ये सेवन है, ये मैच नहीं हो रहे, ट्यूसडे भी नहीं आएगा। इस तरह से वेडनेसडे भी नहीं आएगा, केस थ्री भी मैच नहीं होगा, ये फोर भी मैच नहीं होगा, ये फाइव भी मैच नहीं होगा, ये सिक्स भी नहीं होगा और ये सेवन जो है ये आपका मैच हो जाएगा। यानी कि यहाँ भी हमने सेवन एंटर किया था यूज़र ने और ये केस सेवन है। जब ये दोनों मैच हो जाएंगे तो आपको स्क्रीन के ऊपर शो हो जाएगा संडे। इस तरह से बेसिकली स्विच प्रोग्राम आपका वर्क करता है। अब लेट्स सपोज यूज़र यहाँ पर सेवन भी एंटर ना करता, यूज़र टेन एंटर कर देता, तो ऐसी कंडीशन में आपका ये जो डिफ़ॉल्ट वाला पोर्शन है ये एग्जीक्यूट हो जाता और आपको स्क्रीन पे शो हो जाता इनवैलिड नंबर, कि आपने जो नंबर एंटर किया है वो इनवैलिड है, ऊपर वाले किसी भी केस से मैच नहीं कर रहा, तो ये इनवैलिड नंबर है। तो इस तरह से बेसिकली स्विच का आप इस्तेमाल कर सकते हैं जब आपके पास मल्टीपल कंडीशन होती हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि switch statement क्या है और आप इसको प्रोग्राम के अंदर किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you very much.